भगवन दो राउंड पास हो गए हैं, एचर राउंड और पास करवादो, पहली सेलरी आपकी दान पेटी में डाल दूँगा क्या बॉस, फोन छोड़ कर इंटर्विवी पर ध्यान दो, इस कंपनी की डीटेल चेक कर रहा हूँ बेस्ट के वाल इंकम की वज़े से नहीं होती, कस्टमर्स भी बढ़ने चाहिए, इस कंपनी का मुनाफ़ा तो हर साल बढ़ रहा है, लेकिन कराहक कम होते जा रहे हैं, अगर मुझे ये जॉब मिला, तो मैं इसी इश्यू पर ध्यान दूँगा एक्सक्यूज मी लगता है बहुत ज्यादा टेंशिन में हो ये कोई गवर्मेंट जॉब नहीं है, जो इंटर्वी में पास हो गए तो मिल जाएगा, ये कॉर्परेट जॉब है, प्रोजेक्ट्स और टागट्स के रूप में यहां हर रोज एक नया इंटर्वी होता है, इंटर्वी लेने वाले को हमें ये अहसास दिलाना होगा, कि हम से बेटर कोई नहीं है, सो बी कॉन्फिदेंट, गाइज, इंटर्वी इस ओवा, क्या कह रहा है, इंटर्वी हो खात्म, कब और किसने ली, यहीं और इसी वक्त, इस कंपनी के मैनेजिंग जारेक्टर, मिस्टर विक्रमा दिट्ट्ट्ट्ट् आपने हमें से सिर्फ इन दोनों को ही सेलेक्ट किया, मुझे यह बात अच्छी लगी कि तुमने दूसरे के डरे बिना उनकी मदद की, तुम्हारा कॉंफिद्नस मुझे पसंद आया, थांकियू सिर्फ, इसने यह नहीं सोचा कि कंपनी से क्या देगी, बलकि इसने यह नही यह सोचा, कि यह कंपनी को किया दे सकता है, तुम्हारा इंटेंशन अच्छा लगा, थैंकियो सेर्, गॉट इट, तुम ठीक तो हो, फिलाल तो वो ठीक है, एय, तुम कौन हो, मेरा नाम जानकर क्या करेगा, तेरी भान जी को मैना किड्नाप किया, किड्नाप किया, तु च वेट, वेट, तुम्हें जो चाहिए मैं दूँगा, उसे कुछ नहीं होना चाहिए, डैड, आप सब कोन है, आप शरच चंद्र, ओफिसर ऑन स्पेशल ड्यूटी सर, आप यहां क्यों आए है, आपकी भान जी को किड्नाप किया गया, ऐसे इंफर्मिशन मिलिया सर, आप से किसने का मेरी भान जी किड्नाप हुई है, आपको किसी ने गलत ख़बर दी है सर, आप उनने समयुक्ता के लिए 50 लाग तो क्या, हम 50 करोड भी दे सकते हैं, लेकिन जिसने उसे किड्नाप किया है, उसका पता लगाना जरूरी है, अगर हमने पुलिस को बताया तो वो समयुक्ता को मार दीगा, मेरे बताने से पहले क्या आपको पता था कि मैं पुलिस वाला हूँ, तो आप सभी के नंबर टाप करेंगे, कैश रेडी है ना, हाँ, हाँ, कैश रेडी है, बताओ कर आप हुचना है, मेरा बेटा लेकर आएगा, काली पैंट सफीज शट पैना कर नौ बजे सेंट्रल मॉल भेज़ो, कारकान, पीछे की तरफ खड़ी है सर, गवल जूए, डाओ यह कर आउ, शयर्व नया, डाहए, टूर्ख सै घंट्रल मॉल, सेंट्रल मॉल, मलेशियन शोपिंग मॉल परा हूँ मलेशियन शोपिंग मॉल मलेशियन शोपिंग मॉल सीधियों से फर्स फ्लोर पर वाश्रूम में आ जाए वाश बेसियन के नीचे एक ब्राउन बैग पड़ा है ब्रीफ केस से कैश निकाल कर उस बैग में डाल दो और ब्रीफ केस को वही भैंक दो फिर बैग लेकर सीधा चौते क्लोर पर आ जाओ जीपियस वाला ब्रीफ केस मिसिंग है सर बोलो तुम्हारे पीछे बीबी लैंड शॉप है उसके अंदर जाओ ताही तरफ एक रिमोट कंट्रोल वाली गाड़ी है जिसके अंदर एक ब्लाक कलर की टोपी है उसे उठा लो अपने फोन को स्विच आफ करके वहाँ पर रखतो और वहाँ जो फोन है उसे उठा लो गाइस कुछ तो कर बढ़े वी अलर्ट उस टोपी को पहन कर लिफ्ट से ग्राउंड फ्लोर पर आजा लिफ्ट से बाहर निकल देगी एक जिट नमबर टू के सामने तुम्हें एक बिना नमबर प्लेट की सफेद गाड़ी दिखेगी मेरी कजन कहा है पहले जो कह रहा हूँ वो करो काईस अधे ते लिफ्ट से नीचे जा रहा है थर्ड फ्लोर सेकंड फ्लोर फर्स फ्लोर अधे तेने ब्लेक क्या पैनी उसका पीछा करो कैफुली यस सर् एक जैसे कपड़ों में इतने सारे लोग कहां से आ गये मतलब यह उसी की कोई चाल है वो अकेला हम सब को फसा रहा है वो और दो वो सक्षिक है झापक भजन तो सब्सक्राइब सब्सक्राइब कौन है भुतो जो खेल तुने शुरू किया है उसे खत्म करने वाला विनर हूँ मैं क्या खेल खेला है खिलाडी तो बहुत सारे थे पर उन सब के पीछे दिमाग सिर्फ तेरा सुपब तेरे बाप ने आधी जायदाद जब सम्युकता के नाम पर कर दी तब तुने सोचा कि उसे अपने रास्ते से हटाना होगा तुझे पता चला कि सम्युकता मुझसे प्यार करती है तो मुझे मोहरा बना कर तुने उसे मारने का प्लान बना है सम्युकता के कतल का शक्त तुछ पर ना है इसलिए तुने किड्नापिंग का प्लान बना है इसे किड्नाप करके अपने पास रखना है और जब मैं कहूं इसे मार कर इसकी लाश को मेरी बताईवी जगे पर ठेंग देना है CMR Central Mall की पारकिंग में तुने सम्युकता को किड्नाप करवाया सब कुछ हमारे कंट्रोल में है सारे सेसी टीवी कैमरास बंद करवा दिये हैं पुलिस कवर भी हटा दिया है आप उसे ले जा सकते हैं कहां है वो कहां है सम्युकता को क्यों नहीं मारा तुने जब आपने फोन किया था मैं उसे मार नहीं वाला था किसने कहा है मुझे मारने के लिए अच्छा आखरी ख्वाइश तुम्हारे मामा का बेटा विक्रम अदित्ति कितने पैसे दिये उसने पांच करोड मैं दस करोड दूँगी मुझे छोड़ दो दस करोड अगर मन्जूर है तो अभी तुम्हारे बैंक में ट्रांसफर कर देती है तेरा करोड 36 लाग मुझे ये सारा पैसा चाहिए ठीक है अकाउंट तंबर दो 0514 11400 15392 कितना टाइम लगेगा तुम्हारा अकाउंट नमबर आड़ कर लिया है पैसे ट्रांसफर होने में एक घंडा लग जाएगा मेरे पास इतना वक्त नहीं है पैसा अभी ट्रांसफर करो तो फिर अपने अकाउंट से लॉग इन करके मुझे पैसे रिसीव करने की रिक्वेस्ट भीजो जैसे ही मैं एकसेप करूँगी पैसे ट्रांसफर हो जाएगे मैंने तुम्हें रिक्वेस्ट भेज़ दिया है एकसेप कर लो हलो मार दिया उसे मार दिया सर्थ समिक्टा की डेट बोडी को सिल्वर बीच रोड पर फेंग दो ओके सर्थ दूसरा टागेट उसी रोड के गीता बस टॉप पर इंजार कर रहा है फोटो मैसेज कर रहा हूँ उसे मार का डेट बोडी को कहीं दूर ठीकाने लगा देना ओके सर्थ पैसे आगे मैं निकलती हो मुझे पता था तुम कुछ ऐसा ही करोगे ज़रा नीचे देखो पैसे हो गए है ट्रांसफर हाँ पर तुम्हारे अकाउंट से मेरे अकाउंट में मैं ने तुम्हें रिक्वेस्ट भेज़ दिया है एक्सेप कर लो हलो अपना पैसा वापस लेना आता है मुझे आई विल बी बैक इसका मतलब सम्युकता चार दिन से उसी फाम हाउस में है क्या सबूत है अपना फोन दो यह एक डाक रूम है मेरा अलावा किसी को भी नहीं पता कि यह कमरा कहा है अंदर कोई कितना भी चिलाए आवास बहार तक नहीं आ सकती सम्युकता सांस नहीं ले पा रही है मतलब रूम का ऑक्सिजन सिरिंडर खत्म हो चुका है मेरे हिसाब से वो लगबग एक या दो घंटे तक और जिन्दा रहेगी तेरी महबूबा के पास ज्यादा वक्त नहीं है वो एक घंटे में मर जाएगी इतनी छोटी सी बात सुनकर सदमा लग गया क्या हाँ वो तू कुछ पुलिस का गेन दिखाने वाला था उसका क्या हुआ असली खेल तो अब शुरू हुआ है अब या तो तू खुद की बेगनाही साबित कर ले या फिर सम्युकता को बचा ले केवल एक घंटा है तेरे पास केवल एक घंटा बचा सकता तो बचा ले अपने प्यार को ये एक घंटा फैसला करेगा कि जी तेरी होगी या मेरी टाइम शुरू होता है अब हलो